सो जय श्री राम दोस्तों, आज की वीडियो में आपका बहुत स्वागत है। आज हम समझेंगे question number 12। I hope आपको पूरा क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 में हमारे को बोला है कि if A comma B belongs to G और जी हमारे पास क्या है, group है। क्या बोला है कि दो एलिमेंट हमने किसी group से ले लिए। अभी हमारे पास जी क्या है, group है, सेट नहीं है, group है। group माने इसके जितने भी एलिमेंट्स है उसने क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर दी, एसोसिएटिविटी, और इसमें कोई आइडेंटिटी भी हमारे पास है। और जब हमारे पास हर एक एलिमेंट का अपना एक इन्वर्स भी होगा। समझ में आ गई बात, ठीक है। देन, देन देखो हमारे क्वेश्चन में जब देन लगता है ना, इसका मतलब होता है देन के आगे जो लिखा हुआ है वो हमें प्रूव करने का है। ओके, तो हमारे को क्या बोला है कि देन द इक्वेशन, एक ये हमारे पास ये इक्वेशन दी है A star X equal to B, और दूसरी हमारे पास इक्वेशन दी है Y star A equal to B have unique solution. हमारे पास दो इक्वेशन दी है, एक ये है एक ये है। प्रूव ये करना है कि इन दोनों के यूनिक सॉल्यूशंस होंगे, ठीक है ना। सॉल्यूशन क्या होता है, समझो बात को। जब हम किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ना तो हमारे पास लास्ट में क्या निकलती है, एक्स की वैल्यू निकलती है, है ना, और वाई के वैल्यू निकलती है, कुछ भी वैल्यू निकलेगी, जो भी निकलेगी वो हमारे पास क्या होता है, सॉल्यूशन होता है। ए बी हमारे पास क्या है, एलिमेंट है जो कि फिक्स्ड है, ठीक है ना। यहाँ पे इक्वेशन में देखो ए बी हमारे पास क्या है, फिक्स्ड एलिमेंट है, एक्स क्या है, वेरिएबल है, इसी वेरिएबल का सॉल्यूशन निकलेगा। तो बेसिकली हमारे पास एक्स क्या हुआ यहाँ पे, एक्स ही हमारे पास क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया। जैसे पहली इक्वेशन हमारे पास क्या है, A star X equal to B. अब हमें बोला है इस इक्वेशन को शो करो कि इस इक्वेशन का हमारे पास यूनिक सॉल्यूशंस होंगे, मतलब हमारे पास जितने भी इसमें सॉल्यूशन आएंगे वो सारे बराबर होंगे, एक ही सॉल्यूशन इसमें होगा, दो नहीं हो सकते। तो हम मान लेते हैं कि इसमें दो सॉल्यूशन आए, डिफरेंट सॉल्यूशन आए। Let A star X one equal to B और A star X two equal to B. X one X two हमारे पास क्या है, दो डिफरेंट सॉल्यूशंस है, ठीक है ना। हमें क्या प्रूव करना है कि X one is equals to X two, तब हम बोल सकते हैं कि इस इक्वेशन के यूनिक सॉल्यूशंस होंगे, ठीक है। देखो राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या है, बी है, बी है, तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी ना। तो हम लिख सकते हैं A star X one equals to A star X two. समझ में आई बात, ठीक है। अब मैंने क्या किया, हमारे पास ए हमारे पास एक ऐसा एलिमेंट है जो हमने जी से लिया है और जी हमारे पास group है, group में हर एक एलिमेंट का अपना एक इन्वर्स भी होता है, ठीक है ना। तो हमारे पास हम बोल सकते हैं कि ए इन्वर्स भी हमारे पास जी से बिलोंग करेगा, है ना। तो मैंने क्या किया, दोनों साइड ए इन्वर्स से मल्टीप्लाई कर दिया, A inverse star A star X one is equals to A inverse star A star X two. यहाँ पे मैंने इसमें ब्रैकेट लगा दिया, ठीक है। देखो ए इन्वर्स स्टार ए हमारे पास क्या होती है, आइडेंटिटी होती है, तो आइडेंटिटी को हम ई से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ आ गया एक्स वन, ये भी हो गया ई एक्स टू।
आइडेंटिटी जिसके साथ भी लगती है वो उसी को प्रोड्यूस कर देती है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स वन आ जाएगा, इधर आ जाएगा एक्स टू। प्रूव हो गया। उसी तरह से हमने दूसरी इक्वेशन के लिए भी करना है। देखो पहली इक्वेशन के लिए यहाँ था वो मैंने कर दिया, दूसरी इक्वेशन के लिए आप खुद करो एक बार ट्राई, बाकी मैंने लिख के यहाँ पे रख दिया है, ठीक है। वही चीज़ है जो मैंने अभी बोली है, रफ कॉपी पे आपको लिख के दिखाई है, वही मैंने यहाँ पे अच्छे से लिखा है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छे से इसको लिखो, ठीक है। कोई भी इसमें डाउट हो तो वीडियो में कमेंट ज़रूर करना अगर कोई डाउट होगा।